आप सभी को happy Dhanteras and happy Diwali. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे muhurat trading के ऊपर। तो muhurat trading होते क्या, काफ़ी सारे लोगों के हमारे पास क्वेरीज आ रहे थे कि आप इसके ऊपर एक वीडियो लेके आए, तो आप सभी के लिए ये वीडियो हम लेके आए हैं। सबसे पहले अगर muhurat trading में से हम लोग इस टर्म को समझते हैं कि मुहूर्त क्या होते हैं, तो हमें जो चीज़ें हैं वो ज़्यादा बेटर क्लियर तरीके से समझ आएगी। तो हम लोग जो मुहूर्त की बात करें, मुहूर्त हम रेफ़र करते हैं जो सबसे ख़ास मोमेंट होता है, या आप कह सकते हैं सबसे आप जो ऑस्पिशियस मोमेंट्स होते हैं हम उसको मुहूर्त कहते हैं। इस मुहूर्त में क्या होता है कि हम कुछ भी अगर इनिशिएट करना चाहते हैं लाइफ में, कुछ अच्छा या कुछ खुशी वाली चीज़ें या कुछ बेहतरीन चीज़ें, तो हम उस टाइम पे इन सब चीज़ों को इनिशिएट करते हैं, उन सब चीज़ों की इस टाइम पे शुरुआत करते हैं। जैसे हम अगर किसी की शादी है, किसी का वो बर्थडे है, या फिर बर्थडे में भी हम ये देखते हैं कि कौन से टाइम में, कौन से मुहूर्त में हमें उसका बर्थडे मनाना है, या फिर काफ़ी सारी चीज़ें होती है। शादी के अलावे भी कोई भूमि पूजन करते हैं, कोई आ, कुछ नया कुछ लेना चाहते हैं, गाड़ी लेते हैं, घर लेते हैं, तो इन सब चीज़ों में हम मुहूर्त ज़रूर देखते हैं कि जो, और ये मुहूर्त हम किस तरीके से देखते हैं, जब हमारे जो ग्रह होते हैं, जो हम हिंदू टर्म में हम यूज़ भी करते हैं, जो सारे ग्रह होते हैं वो एक ऐसे फेवरेबल आपके, आप कह सकते हैं कि फेवरेबल वे में हो, जहाँ पे हमें उन सब चीज़ों के बाद जो हमने काम इनिशिएट किया है, जिस काम में हमने कदम रखा है, वो हमें आने वाले समय में एक पॉजिटिव रिजल्ट्स ला के दे। तो उसके बेसिस पे ही हम लोग इन सब चीज़ों को मानते हैं। अब अगर बात करें, ये हो गया मुहूर्त के ऊपर। अब हम लोग बात करेंगे muhurat trading क्या होते हैं, तो ये एक आपके रिचुअल्स हैं जो कि फॉलो किए जाते हैं हमारे स्टॉक मार्केट में ट्रेडर्स के थ्रू। तो ट्रेडर्स का मानना होता है कि यहाँ पे ये जो टाइम है, जो टाइम पीरियड है, उस टाइम पे हमें अपने लिए इनिशिएट करना है। हम यहाँ पे, यहाँ से हम स्टार्ट कर सकते हैं अपने लिए जो इन्वेस्टमेंट है या फिर ट्रेडिंग है, या हम अपने लिए वो हम स्टार्ट करें, या फिर हम इन्वेस्टमेंट करें, या फिर हम आने वाले जनरेशन के लिए इस पर इन्वेस्टमेंट करके रख दें। तो इस बेसिस पे ये जो एक घंटे का टाइम होता है, ये उस टाइम में हम लोग यहाँ से इनिशिएट करते हैं कि हम किसी ना किसी तरीके से एटलीस्ट हम स्टॉक मार्केट में कदम रखें और ये हमें आने वाले टाइम में हमारा एक जो पोर्टफोलियो है, एक प्रॉफिटेबल पोर्टफोलियो बन सके। और इन सब चीज़ों को ही मानते हुए हम लोग muhurat trading के बेसिस पे, हम लोग muhurat trading के टाइम पे ट्रेडिंग करते हैं या फिर ट्रेडिंग स्टार्ट करते हैं। कुछ जो लोग, जो नए लोग हैं वो, या फिर जो मार्केट में रेगुलर ट्रेडर्स हैं, इन्वेस्टर्स हैं, वो उस टाइम पे किसी ना किसी एक स्टॉक में यहाँ पे इन्वेस्ट करते हैं। तो I hope यहाँ तक आपको जो चीज़ें हैं वो समझ आ रही होंगी। अब हम लोग बात करें तो ये कब होता है muhurat trading का टाइम, ये होता है आपके दिवाली के दिन, सिर्फ एक घंटे का वो टाइम होता है और उसी टाइम होराइजन में, उसी टाइम पीरियड में आपको वहाँ पे इन्वेस्टमेंट या फिर आप कह सकते हैं कि जो ट्रेडिंग करनी होती है उसी टाइम पे करनी होती है। और हम यहाँ पे क्योंकि उस दिन लक्ष्मी पूजा है और हम ऐसे भी बिज़नेस में हम मानते हैं कि लक्ष्मी पूजा के दिन हमारे बिज़नेस में बरकत हो, और इन सभी चीज़ों को मानते हुए ही यहाँ पे हम लोग स्टॉक मार्केट में भी जो हम अपना कदम रखते हैं या फिर हम जो स्टॉक्स खरीदते हैं वो हम चाहते हैं कि इसी तरीके से हम हमारे ऊपर कृपा बनी रहे और हमारे जो हमने स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट किए हैं वो हमें आगे जाके आने वाले टाइम में काफ़ी अच्छा खासा एक प्रॉफिट बना के दे। अब यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो इस एक घंटे में क्या-क्या चीज़ें होती है, तो हम लोग अगर बात करें यहाँ दोनों जो B S E N S E यहाँ पे आपके एक जो लिमिटेड टाइम है वो डिसाइड करते हैं। एंड यहाँ पे भी आपके जो नॉर्मल मार्केट सेशंस जो होते हैं वैसे ही यहाँ पे भी सारी चीज़ें फॉलो की जाती है। लाइक ब्लॉक डील सेशंस जो होते हैं जहाँ पे दो पार्टीज़ जो है वो अग्री करते हैं बाय एंड सेल करने का जो टाइम है वो। प्री ओपन सेशंस होते हैं, यहाँ पे भी आपकी जो आठ मिनट का जो टाइम होता है, जिस तरीके से हमारे नॉर्मल जो हम डेली बेसिस पे जो हम मार्केट में ट्रेड करते हैं वैसे ही यहाँ पे भी आपके प्री ओपन सेशंस होते हैं। वहीं नॉर्मल मार्केट सेशंस की बात करें तो ये आपके सिर्फ एक घंटे का होता है जैसा कि हमने डिस्कस किया है। और यहाँ पे ही जो जितने भी ट्रेडिंग या इन्वेस्टमेंट या जो भी आप मार्केट में हलचल देखते हैं वो सिर्फ एक घंटे का होता है। और बेसिकली अगर हम लोग बात करें तो दिवाली के दिन वैसे तो मार्केट पूरे टाइम मतलब मार्केट उस दिन ओपन नहीं होता, सिर्फ वो ही एक घंटा होता है जिस टाइम पे ओपन होता है और उसी को हम लोग सिर्फ muhurat trading कहते हैं। बाकी यहाँ पे जो सेशंस हैं वो भी जनरली वही आपके कॉल ऑप्शन हो गए और क्लोजिंग सेशंस भी हैं। अब यहाँ पे अगर हम लोग timings की बात करें तो ये जो 2021 में जो timings होने वाले हैं वो आपके अगर ब्लॉक डील की हम लोग बात करें ये आपके 6:45 से लेके सॉरी 5:45 से लेके छः बजे तक का टाइम है। उसके बाद प्री ओपन जो मार्केट होगा वो आपके छः से लेके छः बज के आठ मिनट तक है। नॉर्मल मार्केट सेशंस जो है वो आपके 6:15 से लेके 7:15 तक है। और उसके बाद आप कॉल ऑप्शन के जो timings हैं वो आप देख सकते हैं छः बीस से लेके आपके सात पाँच तक। एंड जो क्लोजिंग सेशंस हैं वो आपके सात पाँच से लेके सॉरी सात पच्चीस से लेके सात पैंतीस तक है। तो ये आपने देख लिया कि यहाँ पे आपके एक घंटे का जो है वो मार्केट सेशन होगा जिसमें आप ट्रेड करेंगे, जिसमें आप यहाँ पे अपने इनिशिएटिव जो आप करेंगे अपने शेयर्स को लेके, स्टॉक्स को लेके, वो आप इसी टाइम में कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें यहाँ पे बेनिफिट कौन-कौन उठा सकते हैं और किस तरीके से आप उठा सकते हैं यहाँ पे बेनिफिट, तो ये तो जैसा कि हमने बात की कि ये एक अच्छा टाइम होता है जहाँ पे आप बाय और सेल कर सकते हैं, बिकॉज यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा हाई वॉल्यूम में यहाँ पे ट्रेडिंग हो रही होती है। मार्केट इस टाइम पे, इस एक घंटे के टाइम में काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल होता है, जिस वजह से यहाँ क्या है कि आपके कुछ शेयर्स ऐसे हैं कि जिसने परफॉर्म नहीं किया काफ़ी टाइम से, तो हो सकता है आपको यहाँ पे एग्जिट लेने में भी आ, क्या कहते हैं कारगर साबित हो कि एक अच्छा खासा आपको जंप उसमें दिख सकता है। तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे मार्केट जो है वो वॉलेटाइल आपको दिख सकता है। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा आपको इन्वेस्टर्स एंड ट्रेडर्स दोनों ही काफ़ी आपको यहाँ पे एक्टिव नज़र आएंगे इस दिन पे।
और यहाँ पे वही आपको फ़ायदा होगा कि आपके जो भी रुके हुए शेयर्स हैं वो आप चाहे तो आप यहाँ से निकल सकते हो, क्योंकि उस टाइम पे मार्केट काफ़ी बुलिश होता है जनरली। उसके बाद अगर बात करें, क्योंकि मार्केट वॉलेटाइल होगा तो ये नहीं है कि आपको उसमें एम आई एस करना है, आप सी एन सी करें वो ज़्यादा बेहतर होगा। बिकॉज़ आप अगर एम आई एस करना जा, करने जा रहे हैं या फिर आप, आप कह सकते हैं कि लाइक आप इंट्राडे करने जा रहे हैं, तो उस एक घंटे में आपको क्लोज भी करना है अपना डील। तो उस चक्कर में ये ना हो कि आप कुछ अच्छा करने गए और वो कुछ बुरा हो गया। दैट मीन्स आपने कोई अच्छे शेयर्स में आपने इन्वेस्ट करने की सोची, नॉट इन्वेस्ट मतलब सी एन सी करने की सोची, आप एम आई एस करने की सोची, एंड देन आपके उस दिन क्या हुआ कि मार्केट क्लोज हो गया और आप लॉस में रह गए क्योंकि मार्केट है वॉलेटाइल। तो इस वजह से हमें एक तो सबसे पहले ये ध्यान रखना है कि क्योंकि मार्केट काफ़ी वॉलेटाइल होगा तो हमें एक अच्छे स्टॉक में हमें इन्वेस्ट करना है, एक अच्छे खासे तरीके से हमें रिसर्च करना है। और अगर इन केस अगर आपके पास नहीं है, आपको कोई ट्रेड नहीं लेना, आपको किसी शेयर में आपको इन्वेस्ट नहीं करना है, तो आप उस दिन एटलीस्ट जो स्टार्ट करना चाहते हैं तो वो आप वहाँ से पेपर ट्रेडिंग एटलीस्ट स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ इनिशिएट करने की बात हो रही है। बिकॉज जो ये है कि आप कदम रखना चाह रहे हैं तो एक अच्छे दिन हम कदम रखते हैं ना किसी अच्छी चीज़ में, तो यही एक टाइम होता है जहाँ अगर जो नए इन, जो नए ट्रेडर्स हैं, जो नए नए लोग हैं इस मार्केट में, जो चाहते हैं कि ठीक है हमें इसमें सीखना है, हमें इसमें एंट्री करनी है, तो उनके लिए ज़्यादा अच्छा दिन होता है आज के दिन। तो यही है कि अगर आपको नहीं पता है, प्रॉपर नॉलेज नहीं है, तो बिना नॉलेज के आपको एंटर नहीं करना है। आप सिर्फ ये कर सकते हैं कि यहाँ पे आप पेपर ट्रेडिंग के थ्रू आप देख सकते हैं मार्केट को उस, उस एक घंटे में वॉच आप कर सकते हैं। अब यहाँ पे अगर हम लोग बात करें क्या-क्या हमें ध्यान में रखना है बिफोर इन, इन्वेस्टिंग उस टाइम पे, तो सबसे पहले तो 4 तारीख को आपके जो दिवाली है उस दिन तो मार्केट बंद होगा, सिर्फ एक घंटे के लिए मार्केट ओपन होना है। 5 को भी दिवाली के बाद आपके 5 को भी ये मार्केट बंद है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें तो काफ़ी अच्छे तरीके से आपको जो है वो सपोर्ट एंड लेवल पे ध्यान देना पड़ेगा उस टाइम पे, उस एक घंटे के सेशन में, ताकि आपकी जो वॉलेटिलिटी है उससे आप बच सके, उससे आप जो आपके रिस्क इन केस आपके बढ़ सकते हैं उससे आप बच सके। तो ध्यान से उस टाइम पे आपको करना होता है और कोशिश करनी होती है कि एक हम बहुत स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल जो कंपनीज़ हैं उन उनमें हमें इन्वेस्ट करना है फॉर लॉन्ग टर्म, क्योंकि हम उस टाइम पे एक अच्छे अगर मार्केट में हम घुस मतलब एंटर कर रहे हैं तो एक अच्छे स्टॉक में क्यों ना हम एंट्री करें, क्योंकि अगर हम और ऐसा भी नहीं है कि अगर हम किसी अच्छे स्टॉक में हम एंट्री कर रहे हैं और उस टाइम काफ़ी वो अच्छा परफॉर्म कर रहा है तो ये ज़रूरी नहीं है कि आ, वो पूरे टाइम आपको वो अच्छा ही परफॉर्म करता रहे, बुलिश ही रहे, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। सिर्फ ये एक टाइम पीरियड है, एक अच्छा टाइम होराइजन है जहाँ पे आपको बस एंट्री करनी है। ये कहीं नहीं लिखा है कि अगर आप किसी अच्छे शेयर में आप एंट्री कर रहे हो उस टाइम पे तो आपको वो बेशक आपको हर टाइम मतलब लाइक लाइफ टाइम वो आपको परफॉर्म अच्छा करके देगा। वो तो डिपेंड करता है, मार्केट है, मार्केट ऊपर नीचे होती रहती है, मार्केट में आप कह सकते हैं बुल रन भी चलता है, कभी बियरिश होता है मार्केट, वो सारी चीज़ें तो चलती ही रहेगी हमेशा, बट यही है कि आपको एंट्री करनी है। तो यहाँ पे आप अच्छे एक अच्छे शेयर में आप एंट्री करेंगे फॉर लॉन्ग टाइम पीरियड, तो वो आपके लिए एक अच्छा खासा आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। और अच्छे एक अच्छा स्ट्रॉन्ग इन्वेस्टमेंट प्लान के साथ आप इसमें एंट्री करें, ताकि जो आप और एक रिस्क टॉलरेंस के साथ भी आपको एंट्री करनी होती है। ये नहीं कि आपके अंदर कैपेबिलिटी नहीं है रिस्क को हैंडल करने का एंड देन आप घबराहट में फिर आप रो रहे हो कि नहीं भाई हमने तो उस दिन एंट्री की थी, इतना अच्छा टाइम था, लक्ष्मी पूजा का टाइम था और हमने एंट्री की, बट फिर भी हमको नुकसान हो गया। बट इसलिए कहते हैं कि थोड़ा सा ध्यान से और अच्छे तरीके से आपको इसमें घुस मतलब एंटर करना है। अगर आप प्लान कर रहे हैं वही कि मार्केट से हमें जो प्रॉफिट है वही लेके निकलना है, तो ये ध्यान में आपको रखना पड़ेगा कि यहाँ पे सिर्फ एक घंटे का टाइम होगा, तो हमें एम आई एस में नहीं जाना है, हमें एटलीस्ट सी एन सी ही करनी चाहिए। हम अगर इंट्राडे करें तो वहाँ पे हमारे लिए थोड़ा सा रिस्की हो जाएगा। बाकी हमने आज की वीडियो में काफ़ी कुछ डिस्कस किया है। होप आप सभी को जो भी चीज़ें हमने समझाने की कोशिश की है वो आपको समझ आया हो। बाकी कोई डाउट रहता है तो आप हमें ज़रूर हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और ऐसे ही अगर कोई वीडियो सजेशंस आप देना चाहते हैं जो आपके नज़र में है और जिसमें आपको डाउट है तो वो आप हमें बता सकते हैं, ताकि हम नेक्स्ट टाइम उस पर कोशिश करें कि हम नया वीडियो लेके आ सकें। चलिए आपसे मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द। तब तक के लिए हैप्पी दिवाली और सभी आप लोग बहुत अच्छे से आप दिवाली सेफली मनाएं। चलिए फिर thank you and take care.